मालदीव्स के अंदर कामयाबी के झंडे गाड़ने के बाद india out campaign bangladesh के अंदर भी स्टार्ट हो गई। और bangladesh के अंदर जो india out campaign स्टार्ट हुई है, इसकी स्टार्टिंग जो है वो मालदीव से कहीं ज़्यादा बेहतर है। मतलब मालदीव में सक्सेसफुल रही ना, गवर्नमेंट चेंज हो गई, वहाँ पर दूसरी गवर्नमेंट आ गई। लेकिन यहाँ पर जो स्टार्ट हुई है bangladesh के अंदर, ये उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से स्टार्ट हुई है, ज़्यादा पावरफुल तरीके से स्टार्ट हुई है। वहाँ पर स्लो बिगिनिंग थी, मालदीव के अंदर स्लो स्टार्टर था। कई महीने तो इसको थोड़ा सा ख़बरों के अंदर आने में लगे, कई महीने इसको, और उसके बाद कोई साल डेढ़ साल के बाद इंटरनेशनल मीडिया ने इसको रिपोर्ट करना शुरू किया। यहाँ क्या हुआ है bangladesh के अंदर, आते ही छा गई है ये कैंपेन। यहाँ पर इसको महीना भी नहीं हुआ था कि ये आलमी मीडिया के अंदर छपना शुरू हुई। इसके बारे में जापान के अखबारात लिख रहे थे, इसके बारे में मिडिल ईस्ट के अखबारात लिख रहे थे, इसके बारे में आप देखिए कि वेस्टर्न न्यूज़ आउटलेट्स लिख रहे थे, इंडिया के तो खैर लिख ही रहे थे ना, लेकिन दुनिया भर में आप बाकी भी जगहों पर देखें तो आपको इस कैंपेन के बारे में डिफरेंट न्यूज़ आउटलेट्स बात करते हुए नज़र आ रहे थे। और हत्ता कि ये हो गया कि अमेरिका का स्टेट डिपार्टमेंट इस पे बात करने लगा। पिछले दिनों आपको बताया था कि उनसे पूछा गया क्वेश्चन एंड आंसर सेशन के अंदर, उनके जो स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन हैं उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हम इसको नोट कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, इस कैंपेन का हमें पता है, यानी कि अमेरिकन के नोटिस में ये चीज़ आई हुई है। तो ये आपको इस कैंपेन की सक्सेस को जाहिर करते हुए नजर आ रही है कि दुनिया भर की तवज्जो इस कैंपेन ने पहले ही अट्रैक्ट करवा के रखी हुई है और दुनिया भर का मीडिया भी इस पे लिख रहा था और ऑफिशियल्स भी इस पे बात करते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन point to be noted is that इस सारे अरसे के अंदर पॉलिटिकली किसी तंजीम ने इस कैंपेन को ओन नहीं किया था। हालांकि इंडियन मीडिया पहले दिन से ही लेकर जमात इस्लामी और bnp के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहा था कि वो इसके पीछे हैं, लेकिन तब तक bnp और जमात इस्लामी ने इसको ओन नहीं किया था। और मैंने आपको BROADER VIEW में बताया था कि जल्दबाजी कर रहे हैं इंडियन मीडिया वाले। अगर इसको bnp वाले ओन करने लगे ना और जमात इस्लामी वाले और दीगर जो वहाँ पर नेशनलिस्ट फोर्सेज हैं वो अगर इसको ऑन करने लगेंगी ना, तो इस कैंपेन की जो पावर है वो आपको कई गुना बढ़ती हुई नजर आएगी जब इसको पॉलिटिकल एफिलिएशन मिलेगी तो। लेकिन इसके बावजूद मुख्तलिफ जो इंडियन न्यूज़ आउटलेट्स हैं वो मोदी सरकार की फेल्ड फॉरेन पॉलिसी का मलबा बांग्लादेशी अपोजिशन के ऊपर डालते रहे और india out campaign का ब्लेम उनके ऊपर करते रहे। मिसाल के तौर पर आप देखिए, इकोनॉमिक टाइम्स इंडिया का बड़ा न्यूज़ आउटलेट है, पिछले महीने इन्होंने लिखा कि opposition BNP and radical forces encourage India out campaign in Bangladesh. The recent India out campaign in Bangladesh, close on the heels of a similar campaign in Maldives, has its origin in anti-liberation and radical sections in the neighboring country that enjoys patronage of Pakistan.
And pro Pakistan parties including BNP and outlawed Jamaat Islami अंधेरे में तीर चलाने वाली बातें कर रहे थे इंडियन मीडिया वाले, अंधेरे में तीर चलाने वाली। मतलब ऐसे ही india out campaign है तो उसके पीछे पाकिस्तान होगा। मालदीव के अंदर भी india out campaign है तो उन्होंने कहा कि इसके पीछे चाइना होगा और यहाँ पर सेम पैटर्न। लेकिन मैंने उस वक्त भी आपको कहा था कि अगर इसके पीछे bnp वाले लग गए ना तो यूं समझे कि ये कैंपेन जो है बहुत ज़्यादा आपको फिर तो इसका फिर मैसिव स्कोप हो जाएगा, फिर शायद इंडिया के हाथ में ना रहे गेम। अब पहला साइन नज़र आया है, पहला साइन मतलब पहला साइन यूं नज़र आया कि जो रिजवी साहब हैं जो कि bnp के सीनियर ज्वाइंट सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने कोई ऐसी चीज़ की है जिसको देखकर लग यूं रहा है कि bnp इसको ओन करने लगी है इस कैंपेन को। अभी तक वो नहीं कर रहे थे, अभी तक वो सिंपैथी का मुजाहरा कर रहे थे कि हाँ ये जो लोग कर रहे हैं इनके साथ हमारी सिंपैथी है। लेकिन अब पहली बार कुछ ऐसा हुआ है जिसको देखकर लग यूं रहा है कि bnp वाले इसको ओन करने लगे हैं और हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये मुकम्मल तौर पर इस कैंपेन के फेवर में आपको काम करते हुए भी नजर आए। और अगर ऐसा होता है तो इस कैंपेन को यकीनी तौर पर बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। हुआ कुछ यूं कि bnp के जो सीनियर ज्वाइंट सेक्रेटरी जनरल हैं ruhul kabir rizvi साहब, रिजवी साहब एक जगह खड़े थे तो उनके हाथ में इंडियन शॉल था। इंडियन शॉल को उन्होंने फेंकते हुए फेंका उन्होंने और ऐलान किया कि लोगों को boycottindian जो प्रोडक्ट कैंपेन है उसके अंदर शामिल होना चाहिए। नाउ ये फर्स्ट साइन है, पहला बड़ा साइन है। वैसे तो ये कहते रहते थे लेकिन ये पहला बड़ा साइन है जिससे नज़र आ रहा है कि इस कैंपेन की अब पॉलिटिकल जो पर हैं वो भी निकलने लगे हैं। पहले ये सिर्फ कॉमन पब्लिक खुद ही कर रही थी और अब इसको गालिबन कोई डायरेक्शन प्रॉपर आपको मिलती हुई नज़र आ रही है। ऐसा होता है कि जब भी कोई तहरीक इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाती है और लोगों के अंदर घर बना लेती है ना लोगों के दिल में, तो फिर वहाँ पर एक नीड क्रिएट होती है कि उसको पॉलिटिकल डायरेक्शन मिले, वो नीड क्रिएट होती है। तो यहाँ पर भी हमें उस नीड को फिल करते हुए ये जो डिफरेंट किस्म की जमातें ये bnp तक नहीं रहेंगी, इसके अंदर और भी हो सकता है आने वाले दिनों में आपको आते हुए नजर आए, क्योंकि अब वो लोगों के अंदर इस कैंपेन के हमें बहुत ज़्यादा असरात नज़र आ रहे हैं। तो जब सोसाइटी के अंदर असरात होंगे तो पॉलिटिकल लेवल पर भी इसके असरात पड़ेंगे। बिजनेस स्टैंडर्ड ने रिपोर्ट किया है कि Rizvi throws his Indian shawl away, calls for boycott of Indian products. Rizvi claimed the ruling party Awami League does not seek the mandate of the Bangladeshi people, instead clinging to power through the backing of the Modi government and entering into bonds of subjugation. Throwing his Indian shawl away, BNP Senior Joint Secretary General ruhul kabir rizvi has called for the boycott of Indian products today, 20th March, in front of the party's central office in Naya Paltan. Social media is buzzing with the boycott India campaign. There is a public dissent against the import of Indian goods. The wave of boycotting Indian products is visible, said the senior BNP leader. Therefore, As a party representing the people, BNP and 63 democratic parties and patriotic citizens of the nation are expressing solidarity with the boycott of Indian products. He said, ये बहुत बुरी खबर है इंडिया के लिए, बहुत बुरी खबर है। वो जितना समझ रहे थे ना, india out campaign ने उससे कहीं ज़्यादा हर्ट किया है इंडिया की पोजीशन को बांग्लादेश के अंदर। जब भी किसी पब्लिक कैंपेन को सियासी छतरी मिल जाती है तो फिर वहाँ पर जियोपॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बरकरार रखना अच्छे से अच्छी पावर की भी बस की बात नहीं होती। इंडिया तो मालदीव के अंदर india out campaign को कंट्रोल नहीं कर सका। वहाँ पर मुइज़ की जो पार्टी अब्दुल्ला यामीन अब्दुल कयूम की पार्टी, उन्होंने india out campaign स्टार्ट की थी, तो इंडिया उसी को कंट्रोल नहीं कर सका। तो यहाँ पर तो आप एक बहुत बड़ी पार्टियों की बात कर रहे हैं जिनकी मेंबरशिप ही करोड़ों की तादाद में है और जिनके सपोर्टर ही करोड़ों की तादाद में है। तो यहाँ पर तो अब वो जो प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर मेड इन इंडिया का ठप्पा नहीं लगा होता, अब तो इन पार्टियों के लोग वो भी काम करेंगे, लोगों को बताएंगे कि फ़लाँ जो डिस्ट्रीब्यूटर है या फ़लाँ जो हमारा ट्रेडर है ये इंडिया से आलू प्याज टिंडे इंपोर्ट करता है। तो फिर मार्केट में एक बार अफवाहें जब फैलने लगेंगी ना, तो जो जो इंडिया से इस तरह का रॉ मटेरियल इंपोर्ट करता है, या अगर किसी को पता चल गया, जो कि ऑब्वियसली पता चलेगा क्योंकि अब तो पॉलिटिकल जो पार्टियां होती हैं इनके तो फिर ज़्यादा कनेक्शंस होते हैं ना, तो मार्केट में अगर इस तरह की खबरें फैलना शुरू हो जाएंगी कि फ़लाँ जो ब्रांड है बांग्लादेश का जो कपड़े बनाता है ये इंपोर्ट करता है कॉटन इंडिया से, तो लोग उसका बायकॉट करेंगे। तो फिर ये जो बायकॉट की जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। वहाँ पर जहाँ जहाँ इंडिया का कोई कनेक्शन नज़र आएगा बांग्लादेश के अंदर, हो सकता है उस ब्रांड को हिट पड़े, तो ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट एक स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि अब स्कोप इसका बढ़ गया है। पहले सिर्फ पब्लिक कैंपेन थी, अब इसके अंदर स्टेक होल्डर्स आना शुरू हो गए, कूदना शुरू हो गए। And this is not a good sign for India. और इस सब का क्रेडिट वैसे मैं समझता हूँ कि मोदी को जाता है। मोदी ने जो बीच में गंद किया है ना 2014 से लेकर, उससे कुछ ज़्यादा ही इंटरफेरेंस करना शुरू किया। उसकी मेंटलिटी ऐसी है, उसकी मेंटलिटी ऐसी है। वो बांग्लादेश के अंदर नहीं सिर्फ, वो नेपाल में भी आपको इसकी यही मेंटलिटी नज़र आती है, मेरी बात मानो नहीं तो ब्लॉकेड कर दूंगा। तो मेंटलिटी इस तरह की है इनकी। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ है, मतलब आप बाकी सारे स्टेक होल्डर्स को माइनस करके आप कह रहे हैं कि नहीं जो हम बोलेंगे अगर ऐसा ही होगा तो ठीक है, नहीं तो फिर स्टेबिलिटी नहीं आएगी यहाँ पर। तो मेरे ख्याल से अब ये जो गेम है ये इंडिया के हाथ से मज़ीद निकल चुकी है और india out campaign के अंदर पॉलिटिकल जो प्लेयर्स हैं उनका कूदना ये जाहिर करता है कि इस कैंपेन की नेक्स्ट लेवल शुरू हो चुकी है और नेक्स्ट लेवल पहले वाली लेवल से ज़्यादा इंडिया के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है।